Hi friends, Shahi Pathshala YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। T20 world cup Bharat ने जीत लिया है और इसी से रिलेटेड हम लोग वन लाइनर पॉइंट को जानेंगे, जिससे रिलेटेड परीक्षाओं में भी काफ़ी प्रश्न पूछे जा सकते हैं। उनमें से कौन से प्रश्न पूछे जाएंगे ये तो हमको आपको मालूम रहता नहीं है, इसलिए इससे रिलेटेड जो भी important fact, important point, important प्रश्न जो बन करके सामने आता है उसको मैंने वन लाइनर के फॉर्म में आपके लिए कलेक्ट करके ले आया हूँ। तो आइए एक एक करके हम लोग सभी फैक्ट्स को, सभी प्रश्नों को देखते हैं। जो भी नियर अबाउट में एग्ज़ाम है, कोई भी एग्ज़ाम हो, टीचर के लिए तो आप लोग जिद्दोजहद कर ही रहे हैं, और भी कोई परीक्षा यदि है तो आपको इस बात को देख लेना चाहिए। और T20 ही क्यों, यदि वर्ल्ड कप हुआ है तो वर्ल्ड कप से रिलेटेड भी प्रश्न आप देख सकते हैं। करंट अफेयर्स के दृष्टिकोण से वर्ल्ड कप जो है वह भी आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकता है। तो आइए हम लोग एक एक करके सभी प्रश्नों पर नज़र डालते हैं। यहाँ पर यदि देखें तो ICC men's T twenty cricket world cup 2024 को हम लोग देखने जा रहे हैं। और पहला पॉइंट है कि ये जो 2024 में ICC men's T twenty cricket world cup आयोजित हुआ, जिसमें भारत ने जीत हासिल कर लिया है, यह कौन सा एडिशन था, कौन सा संस्करण था। एडिशन को हिंदी में संस्करण बोलते हैं, तो यह नौवां संस्करण था। ठीक है, ये नौवें संस्करण, यानी पहले में भारत ने जीत हासिल किया था और नौवें में भारत ने जीत हासिल किया है। उसके बाद दूसरा पॉइंट जो है, आयोजक देश या मेजबान देश, यानी जिस देश में यह क्रिकेट होता है उस देश को मेजबान या आयोजक देश कहते हैं। तो इसमें मेजबान देश कौन कौन सा था, तो वेस्ट इंडीज और संयुक्त राज्य अमेरिका जो है कि ये मेजबान देश थे। तो शुरुआत हुआ था संयुक्त राज्य अमेरिका में और फाइनल मुकाबला हुआ वेस्ट इंडीज़ में। एक जून से शुरू होकर के उनतीस जून तक यह Cricket World Cup चला। अगला पॉइंट है, अमेरिका में पहली बार, अमेरिका पहली बार मेजबानी कर रहा था और T20 विश्व कप क्रिकेट भी खेल रहा था। यानी अमेरिका मेजबान भी पहली बार था और मेजबानी चूँकि उसके, जैसे मान लीजिए कि आपके वहाँ आपके घर में भोज हो रहा हो, आपके घर में कई तरह के व्यंजन बने हों और आप ही को भोजन भोजन न करने दिया जाए तो बड़ी ख़राब लगेगा। इसी प्रकार से अमेरिका इसकी मेज़बानी कर रहा था और अमेरिका ही ना खेले तो ये ठीक नहीं लगा। तो फिर इसके लिए क्या हुआ कि मेज़बानी कर, कर रहा था अमेरिका, इसीलिए मेज़बान टीम के रूप में अमेरिका ने भी विश्व कप क्रिकेट में हिस्सा लिया। इससे पहले कभी भी अमेरिका ने विश्व कप क्रिकेट में हिस्सा नहीं लिया था। नेक्स्ट पॉइंट है, T20 क्रिकेट विश्व कप का आयोजन प्रत्येक दो वर्ष के अंतराल पर होता है। यह प्रश्न में पूछा जा सकता है कि कितने वर्षों के अंतराल पर होता है, तो आपको यहाँ जानना होगा कि दो वर्ष के अंतराल पर। और यदि विश्व कप बोला जाए, T20 नहीं रहेगा, क्रिकेट विश्व कप जो है कि कितने वर्षों के अंतराल पर होता है, तो वो चार वर्षों के अंतराल पर होता है, पचास ओवर वाला। और T20 यानी बीस ओवर वाला दो वर्ष के अंतराल पर। दो वर्ष के अंतराल पर महिला क्रिकेट भी, विश्व कप क्रिकेट भी, T20 विश्व कप क्रिकेट क्रिकेट भी और पुरुष के लिए भी। नेक्स्ट पॉइंट है, T20 विश्व कप में कुल कितने टीमों ने भाग लिया था 2024 में? तो 20 टीमों ने भाग लिया था और कुल मिलाकर 20 टीम मिलकर कितने मैच खेले हैं? तो 55 मैच खेले हैं। नेक्स्ट पॉइंट है आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व विश्व कप क्रिकेट 2024 का उद्घाटन मैच जो है Grand Prairie Stadium Dallas Texas America में हुआ था और उद्घाटन मैच किसके किसके बीच खेला गया था? तो यूएसए और कनाडा के बीच खेला गया था। नेक्स्ट पॉइंट है आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप क्रिकेट 2024 का आधिकारिक गान जो है वो क्या था? तो आउट ऑफ this world. ये याद रखना आप लोगों को, ये प्रश्न इंपॉर्टेंट हो सकता है कि आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 जो है इसका आधिकारिक गान क्या था? Out of this world, out of this world, ये आपको याद रखने हैं। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है तीन टीमें, कौन कौन सा? यूएसए है, पपुआ न्यू गिनी है और युगांडा है। ये तीनों पहली बार विश्व कप क्रिकेट खेल रहा था। तो यह प्रश्न भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि कौन कौन सी टीमें जो है 2024 टी ट्वेंटी विश्व कप में पहली बार जो है कि हिस्सेदारी निभा रहा था, पहली बार भाग लिया था। तो तीन देशों के नाम आपको याद रखने चाहिए, यूएसए और पापुआ न्यू गिनी और तीसरा है युगांडा। ये तीनों देश के नाम आपको याद रखने हैं। उसके बाद है आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप क्रिकेट 2024 में भारत ने अपना पहला मैच किसके साथ खेला है? तो आयरलैंड के साथ खेला है। ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आपको फिर भी याद रख लेना चाहिए, पूछने को क्या पूछ देता है पता नहीं। तो आयरलैंड के साथ भारत अपना पहला मैच खेला था। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, भारत ने पहला टी ट्वेंटी विश्व कप 2007 में अपने नाम किया था। पहला जो टी ट्वेंटी हुआ था कब हुआ था? 2007 में हुआ था। और यह 2007 का पहला विश्व कप क्रिकेट जो था टी ट्वेंटी का, ये भारत ने जीता था पाकिस्तान को हरा कर। उसके बाद 2024 में दूसरी बार T twenty world world cup का खिताब अपने नाम किया है। नेक्स्ट पॉइंट है टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 के लिए भारतीय टीम के मुख्य कोच कौन थे? तो राहुल द्रविड़ थे। ये आपके लिए प्रश्न इंपॉर्टेंट हो सकता है कि जो टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 हो रहा था, इसमें जो भारतीय टीम का मुख्य कोच था कौन था? तो कौन थे? राहुल द्रविड़ थे। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप क्रिकेट 2024 का फाइनल मैच जो है कि किस स्टेडियम में हुआ? तो ये केंसिंगटन ओवल, ये ब्रिज टाउन बारबो बारबाडोस स्टेडियम में हुआ था। ठीक है, ये वेस्ट इंडीज़ में पड़ता है। उसके बाद नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट पॉइंट है आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप क्रिकेट 2024 के विजेता टीम को दो दशमलव चार पाँच मिलियन डॉलर, करीब बीस करोड़ छत्तीस लाख रुपये और उप विजेता टीम को एक दशमलव दो आठ डॉलर, करीब दस करोड़ अड़सठ लाख रुपये प्रदान किया गया। अब तक के टूर्नामेंट में यह राशि जो है सर्वाधिक है, ठीक ना। इससे पहले इतनी अधिक राशि कभी नहीं दी गई थी, पहली बार इतनी अधिक राशि इनाम राशि के रूप में दिया जा रहा है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप क्रिकेट में इतिहास, क्रिकेट के इतिहास में फाइनल मुकाबले में सर्वाधिक रन जो है 2024 में इसी बार भारत ने बनाया। इससे पहले फाइनल में इतना रन कभी भी नहीं बना था। एक सौ तिहत्तर रन एक बार ऑस्ट्रेलिया ने बनाया था, ठीक है। और इस बार उसको पार करके सर्वाधिक एक सौ छिहत्तर रन बनाए और रनर टीम ने एक सौ उनहत्तर रन बनाते बनाते ओवर पूरे हो गए और उन्होंने नहीं बना सका, ठीक है। तो सात रनों से जीत हासिल की है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप क्रिकेट के इतिहास में कोई मैच हारे बिना, यानी कि जितना मैच खेला सब के सब जीता, कोई मैच हारे बिना विश्व कप का खिताब जीतने वाला दुनिया का पहला टीम जो है वह भारत बन गया है। जितना एक मैच बारिश के कारण रद्द हो गया था, बाकी आठ मैच भारत ने खेले हैं और आठ के आठ मैचों में जीत हासिल किया है। कोई मैच हारे बिना पूरी की पूरी मैच जीत करके जो है कि वर्ल्ड कप जीतने वाला विश्व का पहला टीम बन गया है। उसके बाद नेक्स्ट है टी ट्वेंटी विश्व कप में भारतीय टीम का कप्तान आप लोग जानते ही हैं कि रोहित शर्मा थे। और 2024 के टी ट्वेंटी विश्व कप में प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट, ठीक है, प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट कौन बना? तो जसप्रीत बुमराह बुमराह बने। भारत के एक फास्ट गेंदबाज हैं जो कि ज़बरदस्त बॉलिंग करते हैं और जब जब आवश्यकता पड़ी तब तब उन्होंने विकेटें ली है। रात में भी जब 30 गेंदों में 30 रन बनाने थे तो मैं मन से हार चुका था और सोचा कि अब तो 30 गेंद में 30 रन बनाना क्रिकेट के दृष्टिकोण से ये अनिश्चितताओं का खेल माना जाता है, कुछ भी हो जाता है, ये अलग बात है। लेकिन 30 गेंद में 30 रन बनाना, जब आपके पास छः विकेटें शेष हो, दो बल्लेबाज पिच पर हो, दो बल्लेबाज अभी पवेलियन में बचे हुए हों, तो आसान लगता है कि 30 गेंद में 30 रन बना लेगा। तो मैंने मैच देखना छोड़ दिया और वापस सोने को चला गया। लेकिन फिर ठीक से नींद नहीं आई और भी घर के सदस्य लोग देख रहे थे, तो जब कुछ ज़ोर शोर से हल्ला गुल्ला होने लगा तो मैं फिर से आया। तो चार गेंदों में शायद बारह रन या कुछ बनाने को था, तो फिर मैंने चार गेंदें देखा और भारत को जीतते हुए भी देखा। आइए नेक्स्ट टी ट्वेंटी विश्व कप में प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट किसे घोषित किया गया? तो जसप्रीत बुमराह को घोषित किया गया। तो महत्वपूर्ण पंद्रह विकेटें इन्होंने लिया है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है 2024 के टी ट्वेंटी विश्व कप में सर्वाधिक रन बनाने वाले जो बल्लेबाज हैं वो अफगानिस्तान के रहे रहमानुतल रहमानुल्लाह गुरबाज, ठीक है, रहमानुल रहमानुल्लाह गुरबाज। तो इन्होंने सर्वाधिक दो सौ इक्यासी रन बनाया है और इस बार 2024 के टी ट्वेंटी विश्व कप में सर्वाधिक विकेट जो है अर्शदीप के नाम है और इन्होंने सत्रह विकेट लिया है। और एक खिलाड़ी हैं जो सत्रह विकेट लिए हैं वो अफगानिस्तान के खिलाड़ी हैं, वो है फज फजल हक फारूकी। फजल हक फारूकी और अर्शदीप दोनों ने बराबर बराबर सत्रह सत्रह विकेट लेकर के सर्वाधिक विकेट का नाम जो है कि अपने नाम किया है। उसके बाद नेक्स्ट है टी ट्वेंटी दो हज़ार चौबीस विश्व कप का फाइनल में मैन ऑफ द मैच जो है विराट कोहली को चुना गया है। उसके बाद 2024 के टी ट्वेंटी विश्व कप में लगातार दो हैट्रिक अब तक किसी ने नहीं बनाया था और पहली बार ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाज पैट कमिंस ने बनाया है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट जो है हैट्रिक विकेट लेने का जो नाम है 2024 के टी ट्वेंटी विश्व कप में वो है क्रिस जॉर्डन, ये इंग्लैंड के खिलाड़ी थे। तो ये दो खिलाड़ी के भी नाम आप याद रख सकते हैं। मैन ऑफ द मैच याद रखेंगे Virat Kohli, man of the series या मैन ऑफ द टूर्नामेंट याद रखेंगे जसप्रीत बुमराह, और सर्वाधिक रन जो है ये रामानुतुल्ला रहमानुल्लाह रहमानुल्लाह गुरबाज ने बनाया है, अफगानिस्तान के खिलाड़ी हैं, ये याद रखेंगे। और और तो जो भी है सर्वाधिक राशि कितना भारत को मिला ये याद रख सकते हैं। उसके बाद आइए चलते हैं कुछ महत्वपूर्ण बातों पर। ये तो आपको याद रखने हैं, चारों खिलाड़ी के नाम आपको याद रखने हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, भी आई है। 2024 के टी ट्वेंटी विश्व कप में चार खिलाड़ियों को ब्रांड एम्बेसडर के रूप में चयनित किया गया था। इसमें से जब कभी भी प्रश्न मुझे लग रहा है कि पूछेगा तो इस प्रकार से पूछा जा सकता है कि इनमें से किसे नहीं बनाया गया था, ब्रांड एम्बेसडर किसे नहीं बनाया गया था। तो चारों को नाम याद रखेंगे ना तो आपको पता चल जाएगा किसे नहीं बनाया गया था। तो चार खिलाड़ी इस बार टी ट्वेंटी विश्व कप क्रिकेट के ब्रांड एम्बेसडर थे। तो सबसे पहले उसैन बोल्ट है, ये जमैका के खिलाड़ी हैं, दुनिया के सबसे तेज धावक और आठ बार के ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता रह चुके हैं। तो इनका जब बॉडी देखेंगे ना तो लगेगा भाई कि दुनिया का सबसे तेज धावक होगा। दूसरा खिलाड़ी है भारत के युवराज सिंह। आप जानते हैं कि पूर्व ऑलराउंडर रहे हैं और युवराज सिंह के वो जो है कि छक्के मारने के लिए आप लोग खूब मशहूर जाने जाते हैं, छः बॉल में छः छक्के। और जब पाकिस्तान में जा कर के खेले थे तो इन्होंने एक अलग ही कारनामा किया था। तो आइए उसके बाद तीसरा नाम लेते हैं क्रिस गेल। क्रिस गेल को आप लोग कैसे भुला सकते हैं? क्रिकेट से जो भी इंटरेस्ट रखते होंगे तो क्रिस गेल को कोई नहीं भुला सकता। गजब के बल्लेबाज रहे हैं दुनिया के।
तो ये पूर्व सलामी बल्लेबाज रहे हैं वेस्ट इंडीज के। और उसके बाद है पाकिस्तान के खिलाड़ी शाहिद अफरीदी, ये पाकिस्तान के पूर्व बल्लेबाज हैं। तो ये चार खिलाड़ी जो है 2024 टी ट्वेंटी विश्व कप के ब्रांड एम्बेसडर थे, इनको याद रखेंगे। उसके बाद जो है कि नेक्स्ट है अगला आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप 2026 जो है कहाँ खेला जाएगा? तो यह श्रीलंका में खेला जाएगा। कहाँ खेला जाएगा? श्रीलंका में। और उसके बाद तीन टीम, भारत जब इस बार विश्व कप जीता तो भारत तीसरा टीम हो गया जिन्होंने दो दो बार जो है कि विश्व कप अपने नाम किया है। तो एक है भारत, दूसरा इंग्लैंड और तीसरा है वेस्ट इंडीज, जिन्होंने सर्वाधिक दो दो बार जो है टी ट्वेंटी विश्व कप अपने नाम किया है। उसके बाद बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है कि विराट कोहली ने टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप खेल से संन्यास ले लिया है कि अब और विश्व कप विराट कोहली नहीं खेलेंगे। तो 2024 के विश्व कप जीतने में विराट कोहली का कितना बड़ा योगदान है, इसको हम लोग इस चित्र के माध्यम से देखते हैं। विराट कोहली जिन्होंने कुल मिलाकर के छिहत्तर रन बनाए, उनसठ बॉल खेलकर और छः चौके और दो छक्के की मदद से उन्होंने छिहत्तर रन बनाया है। विराट कोहली जिन्हें 2003 में अर्जुन पुरस्कार मिल चुका है, जो खेल के क्षेत्र में दूसरा सर्वोच्च सम्मान है। 2017 में उन्हें पद्मश्री मिला है, जो भारत का चौथा सर्वोच्च नागरिक सम्मान होता है। 2018 में मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार भी उन्हें मिल चुका है और भारत का यह सर्वोच्च खेल सम्मान है। तो इस प्रकार से इतने मुख्य बिंदुओं पर मुझे लगा कि आप लोगों को ध्यान रखना चाहिए। मैंने आप लोगों के बीच इन बिंदुओं को रखा है। एक बार फिर से चाहे तो वीडियो देख सकते हैं और यदि आप लोगों में से किसी को भी पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम ज्वाइन करके वहाँ पर से आप पीडीएफ ग्रहण कर सकते हैं। बने रहिए Shahi Pathshala के साथ। आज के लिए इतना ही। धन्यवाद।